रम्जा आया, मुमिनू रम्जा आया रम्जा आया, मुमिनू रम्जा आया अनवार अर्स करता है एक और बाताया रम्जान के महीने का दिल चस्पु तथकिरा अनवार अर्स करता है एक और बाताया रम्जान के महीने का दिल चस्पु तथकिरा अन्वार अर्ट करता है इत और वाकया सम्दान के महीने का दिल चस्कुता जिक्रा रमजान लेके आता है खुशियों की वो बहार होता है बंदों पैदों में शैतान नाबकार वो थी है बरतखे बड़ी हर एक के रिस्कुने होता है इजाफा हर किनसा के सिद्कुने इस माह में करते हैं जो खेरात दोस्तो पाते हैं उसके वो बड़े अजरात दोस्तो मौला इबादतों का बड़ा देता है सवाफ हटते हैं रोतादार के सर से सभी इताफ जो इसको मानते हैं बड़े खुश नसीब हैं हैं खुल्ग के हखदार खुदा के करीब हैं मुनखिर है जो रमजान के वो बदनसीब हैं अल्लाह और रसूल के वो तो रकीब हैं ऐसा ही एक वाकया हमने भी है लिखा नफरत में और इश्क में क्या राज है छुपा ओ भाई एक शहर में रहते थे खुश नसीब आला बड़ा अमीर था अतना बड़ा गरीब ओ भाई एक शहर में रहते थे खुश नसीब रमजा आया मुमिनों रमजा आया चोटा बड़ा गरीब कसी रुल आयाल था दौलत थी बड़े पे मगर कोई न लाल था ओ मानता नहीं था खुदा ओ रसूल को था नाम का मुसलम वो पासित था दोस को दीवी को उसकी नाज था दौलत पे इस कदर बेशर्म फिल्म देखती रहती थी रात भर वोमों सलात से उन्हें रगबत न थी कोई अल्लाह और रसूल से उल्पत न थी कोई छोटे का हाल सुनिये वो दोनों थे पात बात रखते थे रोजबा खुशी पढ़ते थे वो नमाद मुपलिस गारीब थे भचे कपड़े थे उनके पास उम्मीदु पे कायम थे न होता था दिल उदाव बच्छों को रूखी सूखी खिला कर वो पालते शुक्रे इलाही करते हुए दिन गुजारते होता है उनका इमता जो नेक है पशर मुश्किल में वो कभी नहीं होते इधर उधर होता है उनका इमता जो नेक है पशर मुश्किल में वो कभी नहीं होते इधर उधर होता है उनका इमता जो नेक है पशर मुश्किल में वो कभी नहीं होते इधर उधर मुझा जाए खुदरत खुदा की देखिये किसमत बिगड़ गई खुर्बत के इस चमन की धर्रा उठी कली पीवार ऐसा हो गया बच्चे हुए मलूल खिलने से पहले सूप गया आरजू का फूल वीवी पे जो जेवर था सभी उसने बेच कर सब कुछ लगा दिया न तबियत पे था असर एक रोक घर में खाने का सामान कुछ न था बच्चों को यूँ ही देख दिला सा सुला दिया आया जो रोज दूसरा बच्चों ने यूं कहा अम्मी हमारा भूक से अब हाल है बुरा बहरे खुदा ऐवाल दा खाना खिलाईये बाबा को क्या हुआ हमें कुछ तो बताईये बच्चों की बात सुनके बनी उसकी हिचकिया रो रो के फिर गरीब वो करने लगी बया बच्चों तुम्हारे बाप है बीमार इसकदर बच्चों तुम्हारे बाप है बीमार इसकदर अब उन से काम कुछ नहीं होता मेरे पिसर बच्चों तुम्हारे बाप है बीमार इसकदर अब उन से काम कुछ नहीं होता मेरे पिसर बच्चों तुम्हारे बाप है बीमार इसकदर अब उनसे काम कुछ नहीं होता मेरे किसल रम्जा आया मुमिनो रम्जा आया रम्जा आया मुमिनो रम्जा आया रखो यकीन जात पे अल्लाह की एलाल मांगो दुआएं सबर वो कर देगा माला माल एक रोद साथ फखर के शोहर ने यूं कहा भाई मेरा अमीर है ऐ बीवी पारसा चाकर वहां पे हाल सुनाओ मेरा सभी उम्मीद है करेंगे मदद आएंगे अभी पहुची जो उसके महलु में बेचारी खमजादा और हाथ जोड कर बड़े भाई से ये कहा भाई तुम्हारे हो गए बीमार भाई जा एक आरजू लिये हुए आई हूँ मैं यहां पच्चे भी तीन रोज से भूके हैं हमारे अब भूप की शिद्ध से तड़पते हैं बीचारे अमीद के सहारे में आई हूँ भाई जां एहसान गरीबों पे करो मेरे महरुबां अल्ला हने दिया है गरीबों को दीजिए अल्ला हने दिया है गरीबों को दीजिए कुछ तो खुदा के नाम पे खैरात कीजिए अल्ला हने दिया है गरीबों को दीजिए कुछ तो खुदा के नाम पे खैरात कीजिए अल्ला हने दिया है गरीबों को दीजिए तो खुदा के ना मुझे खेरा दिकीजिये सुनकर ये बात उसकी वो हसने लगा खबीज और तन्जिया लहजे में यू कहने लगा खबीज आई नहीं है कोई मेरा बक रही है क्या रिष्टा कहीं होता है क्या मुफलिस अमीर का शोहर तेरा फकीर है आला हूँ मैं अमीर आता नहीं है महल मेरे कोई पकी रहते हो जिसके बास से भूखे तमाम दिन चक्कर मसाजिदू के लगाते तमाम दिन पत लाओ तुम को रोजा नमाजों ने क्या दिया मुफलिस सदा से हो रहे मुफलिस क्या पाइदा मांगो उसी से करते हो तुम जिसकी इबादत देखेंगे हम क्या आएगी बर आपकी हाजत खैरा तुमें करता नहीं तुम घर को लोट जा ये दामने उम्मीद न भर पाएगा तेरा बोली वो हात जोड के एहसान कीजिए पूरा हमारे कलब का अरमान कीजिए पूरा हमारे कलब का अरमान कीजिए बोली को हाथ जोड़ के एहसान कीजिए उन्गा हमाने खल्ब का अदुमान कीजिए रम्जा आया मुमिनों रम्जा आया चेठानी उसकी आगई गुस्ते में लड़ पड़ी पेचारी बद नसीब पे बेजा अकड़ पड़ी दी गालिया और बाल पकड़ कर हिला दिया दुख्यारी घम सदा को समी पर गिरा दिया फिर लात गुसे मार के धक्ये दिये उसे और गेट से बाहर किया फिर आई शान से वो अश्के घंपाती हुई घर चली गई शोहर से जब कहा उसे हैरत हुई बड़ी रोने लगा कलेजे के टुकुडे हुए हजार नजरों में उसकी घूम गया वालदा का प्यार खमजोरी इसकदर थी के बेहोश हो गया दीबी ने नफल पढ़के नमाजे करी दुआ फिर सूरय यासीन पढ़ी दम किया उसे फौरन वो उटके बैट गया हुकम खुदा से रोजा नमाज की बड़ी आला है बरकते बेशक नमाजियों पे हैं अल्ला की रह्मते रोजा नमाज की बड़ी आला है बरकते बेशक नमाजियों पे हैं अल्ला की रह्मते रोजा नमाज की बड़ी आला है बरकते बेशक नमाजियों पे हैं अल्ला की रह्मते कर दो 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 पर आया हुआ ए था खुशी के साथ उने रमजान का वो चांग दुनिया के नजारे हुए उनकी नजर में मांग खाने के वासते न था कुछ घर में उस घड़ी खालिब थिरन जो घंपे वो रमजान की खुशी पहला धरोगा घर से वो परदेश को चला जाकर कमाए माल के बच्छों का हो भला वीवी ने चक्की पीस के रोजे रखे सभी बच्चे न भूप से यू तड़प ने दिये कभी शोहर के विछण जाने कभे हद मलाल था गुर्बत को नाम कौन सदे क्या कहे भला आविंदू उसका देखिये परदेश में गया और कारोबार लकड का उसने शुरू किया चंगल से लकड काट के लाता था वो गरीब चंगल से लकुड़ी काट के लाता था वो गरीब अब हाल उसके भाई का सुनियेगा दोस्तो जिसने के धक्के देके भगाया गरीब को वो ता नमाद से न ता कुछ वासता उसे कहते थे सभी लोग बड़ा भेहया उसे था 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 रोजदार की नजरों के सामने बीवी भी यूं ही रहती थी घूंगट उतार के दरते नगे वो फहरे खुदा से शरीर थे घरकाब बेहायाई में उनके जमीर थे गाड़ी से एक रोज कहीं जा रहे थे वो ते शाद शाद ताजा हवा खा रहे थे वो पहरे खुदा में ठस गए गाड़ी थिसल गई तक कर हुई तिरक से तो हालत बदल गई बेहोश हो के गिर पड़े सरकुन के फट गए नापाक खयालों के निशाना तो मिट गए भाई की बीवी सुन के खबर आई उस जगा भाई की बीवी सुन के खबर आई उस जगा और अस्पताल ले गई दोनों को बाहया भाई की बीवी सुन के खबर आई उस जगा और अस्पताल ले गई दोनों को बाहया भाई की बीवी सुन के खबर आई उस जगा और अस्पताल ले गई दोनों को बाहया करवाई इलाज उनका वो बेताब थी गरीब और टाक्टर से इल्कजा करती रही गरीब अल्थिस्ता आठ रोज रहे अस्पताल में लेकिन अफाइदा घफ़से थे जवाल में फिर रूह उनकी कह गई दुनिया को अल्विदा भाई की बीवी ले गई दफना दिया गया जिस दम हटे बशर दोनों की कबरे ठट गई सब के हिले जिगर उनकी लहद से आद के शोले उठे तमाम कहते थे लोग है तो ये लोगों महे से आम लेकिन है बात क्या के है वम जानुमी अजाब ये बात सुनके एहले नजर के उठे शिताब रोजा न कभी रखते थे पढ़ते न थे नमाद नाराज इन से हो गया है रब्बेकार साथ रोजे को छोडने का उन्हें ये सिला मिला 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 भूही लहद की आग में चलते रहे सदा पुमिनो नमजा आया आई था उसका दोस्त परदेश में मुकीम महलो मकान इसका जो थी दौलते अजीम सब उसके नाम आ गया उसको न थी खबर उन्हें से में रमजान को आया वो अपने घर बीवी ने बताया तो बड़ा दुखु हुआ उसे भाई की याद आ गई आसू निकल पड़े सब रोज उन मिल गया मिल जानी बे खुदा भाई के वास्ते पड़ी फिर उसने पाता हा पच्चों को लेके आ गया उसके मकान में अब चार चांद लग गए खुर्बत की शान में उमरा में उसका होने लगा खा शुमार अब पुर्बत की शाम धल गई पाया करार अब पजले खुदा से देखिये उस दिन ती चांद रात सुबहा को उठके ईद मनाई खुशी के साथ अनवार जो पावंद है सुमो सलाग के जल्वे वो देखते हैं खुदा की सिबात के अनवार जो पावंद हैं सुमो सलाग के जल्वे वो देखते हैं खुदा की सिबात के अन्वार चुपावंद है सुमों सलात के जल्वे वो देखते हैं खुदा की सिपात के अन्वांद है सुमों सलात के जल्वे वो देखते हैं खुदा की सिपात के